Good morning, dear student, class 6 आज आप लोग को chapter 2 है, SST में chapter 2 पढ़ना है, the year list societies year list societies यह NCH history का माट्स है NCH history का मनिंग है कि पहले का society कैसा था वहां की लोग कैसे सर्भाइब करते थे और अपने लाइफ को कैसे जीते थे तो यही पढ़ना है कि हम लोग को year list society में पहले life कैसा था और यह किस कितने parts में divided था और कब से कब तक कौन सी society चला इसमें मेन यही पढ़ना है और इसकी कुछ region पढ़ना है और इसमें चाड़िये का कि life कैसे सिटर्ड हुआ आते हैं इसमें मेन ली पढ़ना है आपको इस्टोन इज आते हैं इस्टोन इज क्या होता है तो कहा जाता है मैं the woman जो था अगर सबसे लॉंग टाइम सर्वाइव किया तो वह किसमें किया तो पैलेजिक एज जिसको हम लोग इस्टोन इज करते हैं इसमें कहा जाता है यूज ऑफ इस्टोन ho men इस्टोन को यूज किया इस्टोन को क्या चिज apart थे वे यूज करते थे अब, आते हैं thingy, अब आते हैं, देखिए, आपकत करल टॉने में स्टॉने चला, आता है का फाइव लाक्त से स्टीह हुआ था, और ऀस टोने में से चला था उनके पास परियागत सावर नहीं था, इस तरह से उभको होगत सारे problem faces करना होता था। विफी climate problem होता था, उनके पास बहुत सारी problem होता था। अब बाते हैं, History period, कालने नहें, history period को कुछ divide किया रिया। पहला बाते आपको estonage में, estonage में क्या था? कि use of stone यानि movement अगर सबस्य long termination किसी में survive किया तो वह इस्टोर इज में अब अते हैं the cherry cage, cherry cage में क्या था? the cherry cage में use of copper इसमें copper को use किया लिया the cherry cage इसमें copper को use किया लिया और copper एक metal था जो समें वीपन के तौर पी उच किया लिया कहा ड़नता है कि हुमेंस के दौरा अगर फर्स टाइम अगर कोई मेंटर यूज़ किया लिया तो वह कॉपर ही था अब अब आते हैं इसमें इसमें कोपर और जीन को मिक्स करकर बनाया जाता है तो याद रखिएगा कि ब्रोंच को जो टूल्स यूज़ किया है उसको हम लोग ब्रोंच एज करते हैं अब आते हैं iron age इसमें use of iron है हम लोग ब्रोंच के तोर पे जो iron यूज़ करते थे उस समय उस age को iron age करते है iron age को कहीं कहीं आपको modern age मिलेगा देखने के लिए जिस समय iron हो जा गया, discovered हुआ उस समय से modern age में count होने लगा अब आते हैं stone age देखे इसमें में लिए आपको समझता है stone age इसमें आते है पेवलिथी केज उसके बाद मेसोलिथी केज और नियोलिथी केज तो पेवलिथी केज को हम लोग कहते हैं अर्ली इस्टोनेज यानि women सबसे long termination यहीं पेवलिथी केज में survive किया तो पेवलिथी केज में किदने सांद सर्वाइब किया तो देखेएगा 5,000,000 BC से लेका 8,000 BC तर human being पेवलिथी केज में survive किया पेवलिथी केज को हम लोग अर्ली इस्टोनेज करते हैं इस समय women के पास प्रयाब जाना नहीं था वे food के लिए एक जगल से दूसरे जगल सर्वाइब करते थे तक उस समय पेवलिथी केज था पेवलिथी केज में ही कुछ खोज किया गया और इनके दोरा कुछ important points है जो आ ranking करते थे और wonders होते थे एक जगह से दूसरे जगह search of food के लिए जाते थे दूसरा था tools and weapons पे क्या बलाते थे तो tools and weapons यूच करते थे लेकिन वो किस चीज का होता था तो stone का होता था क्योंकि उस समय कोई metals discovered नहीं था दूसरा था discovery of fire उसी समय fire का discovery होता है और सब का life क्या होता है धीरे धीरे change होना सुब होता है क्योंकि पहले लोग होते थे तो raw meat खाते थे bark of tree, tree का बहनते थे cloths में इस सब का huge करते थे अब आते है मेस्व लिथी केट मेस्व लिथी केट में कुछ changing हुआ मेस्व लिथी केट में 10,000 PC से लेकर 1000 PC तक चला इसमें क्या था कि started agriculture अब गुमेंद देखें कि अब हम लोग को agriculture इस्टार्ट करना चाहिए तो धेरे धीरे उटके पास seed मिला सुदू हुआ वे फूड और ग्रेंस को पाक्सानने लगें धोर थीरे देरे उटमें समझ बढ़ने लगा तो वे एक लिथी कल्चर स्टार्ट किये तो उसके साथ खित लिथी कल्चर को protection देने के लिए वे इनिमल को domesticated करने लगे अब आते हैं नियू लिथी के लिथी नियू लिथी एज को नियू एस्टोन एज करते है अब इसमें क्या हुआ कि फूमें लाइफ सेट्सखा लेज कि इस्कवरी ऑफ विल हुआ तो जैसे कि discovery of whales की invented हुआ, तो human life पुरी तरह से change हो गया और इसमें क्या हुआ, human का life से turned हो गया अब देखे, एगरी culture होगा, तक किसी bank किनारे एगरी culture होगा bank of favor के किनारे और एगरी culture को protection देने के लिए वे लोग क्या करने लगे, वहीं पर घर बनाकर रहना सुरू किये जैसे ही वहीं पर रहना सुरू किये, उस समय से एक society formation होने लगा और उसी समय से एक नया society क्या होने लगा, पुरुग्रेश होने लगा तो उसी समय से एक नया सोसाइटी, रिट्वर, कल्चर इस अब क्या होने लगा, डेवलप होने लगा, इस अब कब से डेवलप होने लगा, तो नियोलिथी केज से, और नियोलिथी केज में कुछ चेंजिंग हुआ, तो क्या क्या चेंजिंग हुआ, तो से टर्ड एक दी और डिस्कोबरी ऑफ विल्स हुआ इस चेप्टर में इतना है आप लोग का इपोर्टेट पॉइंट था आफे हम लोग नेक्स चेप्टर में मिलते हैं आप सोब